निलंबित SP Manilal Patidar की मुश्किलें बढ़ गई हैं। अब तक उनके खिलाफ धारा 307 और भ्रष्टाचार के तहत मामला दर्ज था, लेकिन अब उन्हें धारा 302 यानी मर्डर के अंतर्गत ट्रायल फेस करना पड़ेगा। इस मामले को लेकर एडीजी प्रयागराज जोन प्रेम प्रकाश ने बताया कि निलंबित SP Manilal Patidar के खिलाफ दर्ज धारा 307 को तब्दील कर 302 कर दिया गया है। ये संगीन मामला है और जल्दी आरोपी निलंबित SP Manilal Patidar को पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा और बयान के आधार पर उनकी गिरफ्तारी भी हो सकती है।
तो इंजर्ड व्यापारी यहाँ पर मिले थे, उनको पहले डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ले जाया गया था। उसके बाद उनकी हालत गंभीर थी और फिर रीजेंसी हॉस्पिटल में उनका उपचार हुआ। उनके परिवारजन भी वहाँ पर रहे, पुलिस की पार्टियाँ भी वहाँ लगाई गईं। उनकी हालत गंभीर थी और उसके बाद उनका दुखद निधन हो गया। आज उनका शव पोस्टमार्टम के बाद यहाँ लाया गया था। उनकी शव यात्रा में काफ़ी लोग शामिल हुए और अंत्येष्टि कर दी गई है। उसके बाद यहाँ कुछ लोगों से पूछताछ की गई है, जो भी उनसे जुड़े हुए लोग थे उन्होंने कुछ महत्वपूर्ण यहाँ पर साक्ष्य दिए हैं, जिसको आईओ के द्वारा नोट कर लिया गया है। उनके वीडियो के अंतर्गत बयान लिए गए हैं और विवेचना अभी इसमें जारी है।
सर, जिस तरीके से वीडियो वायरल करके जिले के आला अधिकारियों के ऊपर आरोप लगाए गए थे, उसमें जांच में क्या पाया गया?
अभी उसमें जांच चल रही है, क्योंकि अभी जो पूर्व एसपी हैं वो अभी अवेलेबल हो नहीं पाए हैं। अन्य जो कर्मचारी अधिकारी हैं जिनका भी इस पर नाम जुड़े हुए हैं, वो सभी से पूछताछ जारी है। उनको नोटिस भेजे जा रहे हैं कि वो यहाँ पर उपस्थित होकर अपनी बात बताएंगे। उनके खिलाफ डिपार्टमेंटल इंक्वायरी शुरू हो गई है। विवेचक हमारे इसमें सीओ सिटी हैं और जो भी इसमें विवेचना में तथ्य आएंगे या कोई भी व्यक्ति किसी प्रकार का एविडेंस देगा उसको रिकॉर्ड किया जाएगा। विवेचना की कई इसमें अभी दिशाएं मिल रही हैं, उन्हीं सभी पर कार्य कर रहे हैं और जल्दी इसको वर्कआउट कर लिया जाएगा।
सर धाराएं तरमीम होंगी क्या बढ़ेंगी?
जो 307 का मुकदमा था उसमें 302 में तरमीम हो जाएगा।
धाराएं तरमीम होंगी।
एसपी सहित जो मुलजिम थे जिनके खिलाफ FIR की गई थी, 302, 307 के 302 होगा कि नहीं होगा?
307।
यस, ये 307 से 302 में ऑल्टर हो जाएगा, क्योंकि उनकी अभी मौत हो चुकी है। तो इसमें जो पहले अटेम्प्ट टू मर्डर का था, अब वो अपने आप ही 302 में मर्डर की धाराओं में उसको तरमीम किया जा रहा है।
सर, निलंबित एसपी गिरफ्तारी कब होगी?
इसमें गिरफ्तारी के लिए पूछताछ के लिए लाया जाएगा, क्योंकि संगीन मामला है। जैसी क्योंकि अभी वो है नहीं उपलब्ध यहाँ पर, उनके लिए भी पार्टी भेजी हुई है। जो अन्य नाम इसमें लिखाए गए हैं उनके लिए भी तलाश जारी है।
बता दें कि इंद्रकांत त्रिपाठी ने IPS Manilal Patidar पर घूस लेने का आरोप लगाया था और ये भी कहा था कि उन्हें SP Manilal Patidar से जान का खतरा है और अगर उन्हें कुछ होता है तो उसके लिए वही जिम्मेदार होंगे। पिछले 8 सितंबर को बांदा रोड से जब इंद्रकांत त्रिपाठी घर लौट रहे थे तो उन्हें गर्दन पर गोली मार दी गई, जिसके बाद उनका इलाज कानपुर के अस्पताल में चल रहा था और इलाज के दौरान उनकी मृत्यु हो गई।
महोबा जिले में बहुचर्चित गोलीकांड में व्यापारी की मृत्यु के बाद आरोपी पूर्व पुलिस अधीक्षक के खिलाफ दर्ज हत्या के प्रयास के मुकदमे को अब हत्या के मुकदमे में यानी 302 में परिवर्तित कर दिया गया है। एडीजी जोन ने बताया कि जल्द ही उनको पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा और उनकी गिरफ्तारी की जाएगी।
महोबा से नाहिद अंसारी की रिपोर्ट, UP Tak.